Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है अमीर खुबरू। अस्सलाम वालेकुम।
पे। हाँ तो जी ये देखिए आज हम आ गए हैं जी, बिल्कुल सही, al baik. ये al baik शारे हिरा जद्दा के रोड पे है और अमूमन काफ़ी भीड़ होती है। और अभी तो आज रमज़ान भी है और ऑलमोस्ट ग्यारह चालीस हो रहा है रात के। ये सारे हिरा की रोड है और आपको बताता चलूँ कि ये सारे हिरा जो जद्दा के अंदर है वो मशहूर है सिर्फ रेस्टोरेंट और खाने के लिए लोग आते हैं इधर। और ये स्टार्ट होता है मदीना रोड से लेकर वो आ, आगे मक्का रोड तक मिल जाता है सारे हिरा। तो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारे रेस्टोरेंट मिल जाएंगे, लाइक al baik है, आप उधर जाएंगे इस तरफ तो पिज़्ज़ा हट है और बाकी जितने भी हैं अमूमन रेस्टोरेंट होते हैं वो सारे होते हैं। तो आइए चलते हैं, देखते हैं al baik में आज क्या रश है इस वक्त। और ये रमज़ान में पहला al baik जो आज हम खाएंगे। तो let's go, अंदर जाते हैं। तो आप लोग देखें रश बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ताज्जुब है। मैं भी वजह रमज़ान का है, वरना आपको बताऊं कि ये जो बना है ना इनका, ये सारी लाइनें इधर से बाहर तक होती है लाइनें, बट अभी ऐसा है नहीं, बिल्कुल खाली है। हमारे लिए अच्छा है, वक्त बचेगा। तो अंदर चलते हैं अपना ऑर्डर लेने। तो लाइन में लग गए हम, देख सकते हैं हम दो तीन लोग ही हैं। तो आज बिल्कुल खाली है, बिल्कुल भी रश नहीं है। ये यहाँ पे ऑर्डर देते हैं, आपको यहाँ बिल पे करना होता है अपना ऑर्डर, और इधर आके आप अपना जब आपका रेडी होता है तो आप यहाँ से ले सकते हैं। ये हम ले चुके हैं, हमारा ये बिल है। अब तो अभी पता चला है कि डाइनिंग खुल गया है। काफ़ी रिसेंटली तक यहाँ पे डाइनिंग था, बंद था, बट अभी डाइनिंग खुल गया है। तो हम यहीं बैठ के खाएंगे। ये जी यहाँ पे अपना आ गया है। लास्ट टाइम जब मैं आया था तो इनका डाइनिंग बंद था, अभी इन्होंने ओपन किया है, बट टेक अवे से लेकर ही आपको डाइनिंग में बैठना है और खाना है। ये बाहर का मंज़र है, ये आप देखें। चलिए अब इसको खोलते हैं। तो ये देखिए आ गया अपना ब्रोस्टेड स्पाइसी।
यकीन मानिए सऊदी अरब के अंदर काफ़ी ब्रोस्टेड की शॉप है, बट इसके तरह से टेस्ट अभी तक किसी ने मैच नहीं किया। कोशिश काफ़ी लोगों ने की, बट जहाँ भाई साहब al baik है ना, आसपास की सारी शॉप्स ब्रोस्टेड की चलती नहीं है। ये देखें आपको, ये स्पाइसी इनका, उफ गर्म है। तो जी मेरा तरीका ये है खाने का, मैं केचप और गार्लिक को अच्छे से मिक्स करता हूँ। ये देखें आप, और ये निवाला बन के आता है और लजीज, हम्म लाजवाब। al baik की एक ख़ास बात और बताऊँ मैं, आ, इसका जो आप देखें मसाले अंदर तक पूरा जूसी है, और यही चीज़ इसको अलग करता है बाकी ब्रोस्टेड के शॉप से, ये ब्रांड से। ये ये चीज़ नहीं आती है दूसरों में। ये आप देख रहे हैं अंदर तक इनके जाता है स्पाइस। और जहाँ तक मैंने सुना है, पता नहीं बात सही है या नहीं, मैंने बस ऐसा सुना है कि ये आज भी इनका जो ओरिजिन है ना al baik का, किस कंट्री से मैं नाम अभी बोल रहा हूँ, उधर से ही आती है शिप में इसकी मैरिनेट होके डेली। अब पता नहीं इस बात में कितनी सच्चाई आप लोग बताएं, बट आप देखें कितना अच्छा पका है। हाँ हाँ मज़ा आ गया। इसकी क्वांटिटी की बात कर रहे हैं तो एक बंदे के लिए सफिशिएंट होता है एक ब्रोस्टेड। ये इनका डाइनिंग एरिया है, काफ़ी स्पेस है। और ये आप सामने किंग फहद रोड देख रहे हैं, शारे हिरा से जो लिंक है उसके इस कॉर्नर पे ही आपको ये al baik दिख जाएगा। एक बार आपको बाहर से दिखाता हूँ मैं। ये सामने किंग फहद रोड है, इसको सित्तीन कहते हैं, और इधर से ये शारे हिरा कनेक्ट हो रहा है, और ये इस कॉर्नर पे al baik है। डाइनिंग ओपन है। रिसेंटली लास्ट टाइम मैं जब आया था तो डाइनिंग इनका काफ़ी दिनों तक बंद था, हालांकि कोरोना के जितना भी पाबंदियाँ थी वो हट चुकी थी, बट इनका डाइनिंग बंद था, बट अभी इन्होंने ओपन किया है। और फिर यहाँ पे आप आके खा सकते हैं बैठ के आप। और अपनी रिहाइश इस al baik से काफ़ी पास है, वॉकिंग डिस्टेंस है। तो आपको अभी दिखाते चलता हूँ मैं रास्ते में और कौन कौन सा आपके पास ऑप्शंस है रेस्टोरेंट के लिए। और सारे हिरा में ये जूस वर्ल्ड है, काफ़ी ब्रांचेस हैं इनकी सऊदी अरब में। आप कह सकते हैं one of the best juice है सऊदी अरब का ये। आप लोग अगर सऊदी में हैं और जो लोग नए आए वो नहीं जानते होंगे, यहाँ का ज़रूर ट्राई करें जूस। अगर आप एक बार यहाँ का जूस पीते हो ना तो आपको फिर यहाँ का ही जूस पसंद आएगा। और उसके साथ आप देखें पिज़्ज़ा हट है और जूस वर्ल्ड दोनों साथ साथ है। यह है जूस वर्ल्ड, पिज़्ज़ा हट। और रोड के उस साइड आ गए भाई अपनी बिरयानी, बिरयानी पैलेस। ये इंडियन बिरयानी पैलेस है और साथ में इंडोनेशियन फूड देख सकते हैं आप। उससे आगे बढ़ते हैं तो आपको I am hungry दिखता है। ये भी बहुत वेल नोन रेस्टोरेंट है। मोस्टली ये बर्गर और सैंडविच के लिए होता है। और आप इस पर अगर ध्यान दें तो ये देखें, यहाँ के रेस्टोरेंट में अक्सर बच्चों के लिए एक स्पेस रहता है जहाँ बच्चे एंटरटेन हो सकें वाइल आप अपना डिनर या लंच ले रहे हैं। बट पार्टिकुलर इस I am hungry के रेस्टोरेंट में ना, ये जो बच्चों के खेलने कूदने की जगह बनाते हैं ना स्पेस, वो काफ़ी अलग और काफ़ी अच्छा खासा इसमें उन्होंने स्पेस देते हैं इसमें, तो इसकी ख़ास बात है। तो बच्चे यहाँ बहुत इंजॉय करते हैं। ये ये बच्चों के लिए अच्छी खासी जगह है। पिज़्ज़ा हट के जस्ट अपोजिट एक रेस्टोरेंट है, इसका नाम है हाशी बाशा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आपको अंदाज़ा लग गया होगा, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऊँट के गोश्त का ये आइटम मिलता है। खपसा कह रहे हैं या जो भी सालन कह रहे हैं, ये ऊँट के गोश्त का ये रेस्टोरेंट है। मैंने एक दो बार ट्राई किया है, काफ़ी मज़ेदार है। तो आपको रिकमेंड कर सकता हूँ कि एक बार यहाँ भी आप ट्राई कर सकते हैं। ये मताम अल मताम अल मसरी, यानी कि ये मिस्र इजिप्ट का एक खाने का यहाँ पे रेस्टोरेंट है इनका। अच्छी बात यह है कि शारे हेरा रोड की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारे वर्ल्ड के सारे सारे क्यूजनेस आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इंडोनेशिया, इंडिया, सऊदी अरब का तो है ही, मसरी, टर्किश। ये एक रेस्टोरेंट है जो one of the oldest Saudi का रेस्टोरेंट है, रेदान। ये देखिए, ये वन ऑफ the oldest है। ये बस वही सऊदी का जो खाना होता है ना, खबसा, उसके लिए मशहूर है। ये एक काफ़ी फेमस टर्किश रेस्टोरेंट हुआ करता था यहाँ का, बहुत पुराना, और तकोय। काफ़ी लजीज यहाँ का आप चिकन वगैरह खा सकते हैं, बट पता नहीं किस वजह से ये बंद है और काफ़ी दिनों से बंद है। तो ये काफ़ी अच्छा था टेस्ट वाइज, जो अभी तक मैंने टर्किश खाया है सबसे बेस्ट यहीं का था, बट अभी ये बंद है। तो बस आज का वीडियो इधर ही ख़त्म करते हैं। ये आप समझ लें कि मैंने जो शारे हीरा रोड का आपको बताया है, टेन परसेंट भी एक्सप्लोर नहीं हुआ है अभी। ये रोड बिल्कुल मदीना रोड क्रॉस करते हुए आगे तक जाता है, प्रिंस सुल्तान। तो आगे वाले आने वाले नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह आपको और एक्सप्लोर करते हैं और भी रेस्टोरेंट और क्यूजनेस के बारे में आपको दिखाते हैं कि आप अपने हिसाब से अपने पसंद के रेस्टोरेंट में आप यहाँ पे आके खाने का मज़ा लें। तो अभी के लिए इतना ही, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं आगे और क्या एक्सप्लोर कर सकते हैं हम। टिल then, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।